हेलो दोस्तों, हम बात करने वाले हैं queen of melody nightingale of India के बारे में। जी हाँ दोस्तों, लता मंगेशकर जी के बारे में, जो अभी हाल ही में कोरोना पॉजिटिव पाई गई हैं। दोस्तों, बॉलीवुड की स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी कोविड 19 के बाद से आईसीयू में भर्ती हैं। 8 जनवरी को लता मंगेशकर जी को कोविड 19 पॉजिटिव पाया गया था। इसके बाद से उन्हें मुंबई के ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है, लेकिन अब उनकी हालत में काफ़ी सुधार है, लेकिन उनका इलाज अभी भी जारी है। तो दोस्तों, हम सभी को मिलकर ये कामना करनी चाहिए कि लता मंगेशकर जी जल्द ही स्वस्थ हो जाएं। आइए जानते हैं उनके जीवन से जुड़ी कुछ अनकही बातों के बारे में। दोस्तों, लता मंगेशकर जी का जन्म 18 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को इंदौर में हुआ था। इन्हें queen of melody, nightingale of India के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ये playback singer, music director, producer के रूप में कार्य करती थीं। इनके पिता का नाम दीनानाथ मंगेशकर था। इनकी माता का नाम शिवांती मंगेशकर था। तो लता मंगेशकर जी को national film award, Filmfare award for best female playback singer का अवार्ड भी मिला था। इसके साथ ही Filmfare lifetime achievement award, Filmfare special award से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसके बाद लता मंगेशकर जी को 1969 में पद्म भूषण अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। इसी तरह से दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, Maharashtra Bhushan, Legion of Honour, member of parliament, Rajya Sabha समेत कई सारे पुरस्कारों से लता मंगेशकर जी को सम्मानित किया गया है। इसके बाद लता मंगेशकर जी ने कई सारे फिल्मी जगत में भी और देशभक्ति गीत भी कई सारे गीत गाए हुए हैं, जिनमें से ऐ मेरे वतन के लोगों, लग जा गले, ज़िंदगी प्यार का गीत है, तेरे बिना ज़िंदगी से कोई शिकवा नहीं, परदेस जाके परदेसिया भूल ना जाना, एक प्यार का नगमा है, ना जाने कितने अनगिनत गीतों को लता मंगेशकर जी ने गाया है, जिसकी आवाज़ आज भी हमारे दिलों को छू जाती है।